हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो TGT, PGT, PRT भर्ती को लेकर एक नई अपडेट आई है और क्या अपडेट है वो देखेंगे यहाँ पर। देखिए, पीजीटी भर्ती में सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक नहीं जुड़ेंगे, जो कि हम अभी बात कर रहे थे सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर PGT भर्ती में, वो अब नहीं जुड़ेंगे, वो सिर्फ PRT और TGT में ही जुड़ेंगे। तो देख लेते हैं इससे रिलेटेड क्या न्यूज़ है। देखिए, हरियाणा में पीजीटी पदों की भर्ती में सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक नहीं जुड़ेंगे। प्रदेश सरकार ने सैद्धांतिक तौर पर यह फैसला किया है, मगर विधिवत तौर पर फैसला बाद में किया जाएगा, क्योंकि पीजीटी ग्रुप बी में राजपत्रित एक पद है, इसलिए इन पदों की भर्ती में सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक जोड़कर मेरिट वाले उम्मीदवारों को भर्ती से वंचित नहीं किया जा सकता। सरकार के फैसले के पीछे यही एक मंशा है। प्रदेश प्रदेश सरकार ने ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच फीसदी देने का नियम लागू कर दिया है। ग्रुप सी और डी पदों के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा। ग्रुप सी में शिक्षकों के TGT और PRT पदों की भर्ती में सीईटी लागू नहीं होगा, मगर एचटेट और सीईटी पास उम्मीदवारों को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से ली जाने वाली परीक्षा देनी होगी। दैनिक सवेरा को मिली जानकारी के मुताबिक चूँकि शिक्षकों के ग्रुप सी पदों में सामाजिक आर्थिक मानदंडों में अनुभव के भी नंबर शामिल हैं, इसलिए प्रदेश सरकार विचार कर रही है कि पीजीटी की भर्ती में अनुभव के अंक दिए जाएँगे, यानी कि एक्सपीरियंस के नंबर आपको मिलेंगे, लेकिन सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर यहाँ पर नहीं मिलेंगे। और जो भी पद विज्ञप्ति इन्होंने वापस ली है उनकी जो जानकारी है वो आयोग को 11 फरवरी तक भेजनी होगी सरकार को, और उनमें जो है आपके 4440 पद पीजीटी और TGT से रिलेटेड भी आते हैं। तो ये थी आज की न्यूज़, जो बच्चे TGT, PGT और PRT वैकेंसीज का इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए ये न्यूज़ है। PRT और TGT में देखिए सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर मिलेंगे, लेकिन पीजीटी में सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर नहीं जुड़ेंगे। ये एक नया नियम आया है, ठीक है। तो ये थी छोटी सी अपडेट, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.